हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा नौवीं C B S E N C R T के अंतर्गत सामाजिक विज्ञान। आज जो हम करेंगे यहाँ पर 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यू जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसको आपको करना है, सोचना है, विचारना है और एनालाइज करना है। ये 20 एमसीक्यू जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्व रखेंगे और इसमें जो है हर एक बात को एनालाइज किया जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर क्या एमसीक्यू आया है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है ये question paper. ये कक्षा नौवीं के छात्रों के लिए है और ये हमारा जो टॉपिक है ये है सोशल साइंस, यानी देखा जाए तो सामाजिक विज्ञान के जो एमसीक्यू आया है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और देखा जाए तो एग्ज़ाम में ऐसे ही क्वेश्चन आने के चांसेस रहेंगे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए बन जाता है। इसके जो है यहाँ पर 20 एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको आपको देखना है, समझना है और अपने कॉपी पे नोट करना है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या आया है। जैसे कि आपके स्क्रीन पे आ चुका होगा, क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रपति पद का क्या है। देखिए क्वेश्चन यहाँ बहुत क्लियर है कि भारत में राष्ट्रपति का पद किसके बराबर होता है और क्या होता है। तो what is the position of the president in India, what is the position of president of India. तो देखा जाए तो क्वेश्चन यहाँ पर काफ़ी दिलचस्प है कि भारत के राष्ट्रपति का क्या पद होता है भारत के राजनीतिक में। अगर ऑप्शनों पर हम नज़र डालें तो ऑप्शन ये कहता है कि भारतीय राष्ट्रपति जो होते हैं वो स्टेटर का नामांतरण प्रमुख होते हैं, या बी राज्य का वास्तविक प्रमुख होते हैं, या सी राज्य का वंशागत प्रमुख होते हैं, या इनमें से कोई बात सही नहीं है। अगर इस क्वेश्चन को अगर हम समझना चाहें तो सबसे पहली बात तो हमें ये जानना पड़ेगा कि भारत के राष्ट्रपति ब्रिटेन के महारानी की तरह है। देखिए भारत में जो राष्ट्रपति हैं ब्रिटेन के जो है महारानी की तरह ही इनका पद ग्रहण होती है। ये कार्य काफ़ी हद तक जो है औपचारिक होते हैं। इनके जो कार्य होते हैं औपचारिक मात्र होते हैं, अनौपचारिक नहीं होते, औपचारिक होते हैं। राष्ट्रपति देश के सभी राजनीतिक संस्थाओं के समग्र कामकाज की निगरानी करते हैं ताकि वह राज्य के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए सद्भाव में काम करे। तो देखा जाए तो भारत में राष्ट्रपति का पद सिर्फ नाम मात्र का ही होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है और सबसे महत्वपूर्ण है कि भारत के राष्ट्रपति जो है ब्रिटेन के महारानी की तरह ही इनके कार्य प्रणाली होते हैं और ये कार्य प्रणाली जो होते हैं औपचारिक तौर पे होती है। तो देखा जाए तो यहाँ अगर हम ऑप्शन की बात करें तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही जाएगा, तो इसका ए ऑप्शन आपका सही जाएगा, स्टेटर का नामांतर प्रमुख है, यानी ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। स्टेटर का नाम मात्र प्रमुख होता है भारत में राष्ट्रपति का पद। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ रखता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि भारत में किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही साधारण है कि भारत में किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है। तो क्वेश्चन है which state has the highest literacy rate in India? Know that the most important question कि which state is the highest literacy rate in India. Option पे अगर हम नज़र करें तो तमिलनाडु, केरल, दिल्ली, पुडुचेरी। देखा जाए दोस्तों तो कहते हैं भारत में साक्षरता दर अभी भी जहाँ का तहाँ ही है। चाहे जितने मर्जी मंत्री लोग अपने आप को शाबाशी दे लें और जितना मर्जी अपने आप को अच्छे कह लें, लेकिन भारत के साक्षरता दर जो है यहाँ पर जैसा है वैसा ही है, उसमें कोई बदलाव हमें देखने को भी नहीं मिला है। और ये सच्चाई है, ये भली भांति सच्चाई है। आज सरकार सिर्फ बच्चों को पास कर रही है, बच्चों के अंदर वास्तविक ज्ञान नहीं है, क्योंकि भारत को जो है साक्षरता दर बढ़ गई है, लेकिन बच्चे समझदार नहीं बने हैं। आज भी हम बेरोजगारी की समस्याओं से ही गुजर, गुजर रहे हैं, अनपढ़ता से ही गुजर रहे हैं। क्योंकि कहा जाए तो अनपढ़ता नहीं तो क्या है कि भारत की ऐसी दशा होती चली जा रही है। हम कह रहे हैं कि हम विकसित होंगे, लेकिन मुझे विश्वास है कि भारत कभी विकसित होगा ही नहीं जब तक इनकी सोच नहीं बदलेगी, जब तक एजुकेशन सिस्टम मजबूत नहीं होगा। क्योंकि मैं जानता हूँ इस बात को और आप भी इस बात को मानते हो, जितने भी पेरेंट्स हैं ये भी बात मानते हैं कि उनके बच्चे बहुत ही कमज़ोर हैं, जो होना चाहिए वो उस बेस पे नहीं चल पा रहे हैं। पेरेंट्स भी बहुत परेशान हैं बच्चों के लिए कि सरकार दिन प्रतिदिन जो है नए नए सिस्टम बनाती जा रही है, एजुकेशन सिस्टम गिरता चला जा रहा है।
सिर्फ अपनी साक्षरता दर को बढ़ाने के लिए और कहने के लिए कि भारत साक्षर है, लेकिन किस बात का साक्षर? साक्षरता दर का मतलब ये होता है कि जो व्यक्ति किसी चीज़ को पढ़ सके, लिख सके, समझ सके, वो साक्षर कहलाती है। लेकिन आज तो देखिए दसवीं का वाले बच्चे भी ना किसी चीज़ को समझ सकते हैं, ना विचार कर सकते हैं, ना सोच सकते हैं। तो ये साक्षरता दर किस बात के लिए कहा जा सकता है? लेकिन चलिए, ये तो भारत की अपनी समस्या है, इसमें हम कुछ बात नहीं कर सकते। कहते हैं हम लोग तो आम हैं, हम लोग क्या कर, कर सकते हैं इसमें खास। हमारा क्वेश्चन तो यही है कि भारत में किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है। तो जनरल सी बात है दोस्तों, केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक है, बी आपका सही जाएगा, ठीक है, केरल। तो केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक है, ठीक है। दिल्ली जो कि भारत की राजधानी है, तो यहाँ साक्षरता दर उतनी अधिक नहीं है, तमिलनाडु में भी नहीं है, पुडुचेरी में भी नहीं है। केरल जो है साक्षर दर में नंबर वन आता है, यहाँ पर सभी लोग जो है एजुकेटेड होते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर केरल जो है स्थान है जहाँ पर साक्षरता दर जो है काफ़ी अधिक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है, क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, अठारह सत्तावन से पहले किस देश में क्रांति हुई थी? क्वेश्चन साफ है कि अठारह सत्तावन से पहले किस देश में क्रांति हुई थी। देखिए, अठारह सत्तावन में क्रांति हुआ था भारत में, लेकिन उससे पहले ये क्रांति किस देश में हुई थी जिसको देख के अठारह सत्तावन में भारत में भी क्रांति हुई थी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यहाँ पर। Which country experience a revolution period of 1857? You know that question is very interesting. Which country has experienced a revolution period to be 1857? Option पे अगर नज़र डाले तो ए कहता है भारत, बी कहता है फ्रांस, सी कहता है दोनों में से एक क्रांति का अनुभव किया था, दोनों में से एक क्रांति का अनुभव तो किया था, डी कहता है किसी ने भी क्रांति का अनुभव नहीं किया था। तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और समझने वाली बात है कि सबसे पहले अठारह सत्तावन की क्रांति कहाँ पर हुई थी, उससे पहले कहाँ पर क्रांति का जो है हमें दीदार करना पड़ा था। तो आपको ये बात मैं बता दूँ कि अठारह सत्तावन से पहले फ्रांस ने एक क्रांति का अनुभव किया था। अठारह सत्तावन से पहले फ्रांस में एक जो है क्रांति हुई थी। फ्रांस की स्थिति के कारण एक क्रांति हुई जिसमें देश में अपरिवर्तन परिवर्तन लाया गया, अपरिवर्तन में परिवर्तन को देखने को मिला, तो वो फ्रांस थी। फ्रांस में जो है अठारह सत्तावन से पहले क्रांति हुई थी और इसको देख देख के भारत ने भी क्रांति की थी। तो इसका अर्थ ये हुआ कि यहाँ ऑप्शन बी सही जाएगा, ठीक है, कि अठारह सत्तावन से पहले किस देश में क्रांति हुई थी, तो वो हुई थी फ्रांस में। अठारह सत्तावन में तो भारत में हुई थी, तो ये बी ऑप्शन जाएगा, उससे पहले के पूछ रखा है तो बी ऑप्शन आपका सही जाएगा यहाँ पर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदान भाग में चलने वाली हवा क्या कहलाती? देखिए, ग्रीष्म ऋतु आती है, बहुत गर्मी पड़ती है और उस गर्मी में जो हवाएँ उत्तरी मैदान में चलती है उस हवा को हम क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्व रखता है। तो क्वेश्चन है यार, the wind blowing in the northern plain in a summer is known as, the wind blowing in the northern plain is the summer is known as, क्या उसको एक काला बैसाखी के नाम से हम जानते हैं, या उसे लू कहते हैं, या सी व्यापारिक हवाएँ कहते हैं, या डी इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है सही नहीं है। क्वेश्चन देखिए काफ़ी महत्व रखता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्रीष्म काल में उत्तरी मैदान में हवा चलती है, उस हवा को हम किस नाम से जानते हैं, उसे हम कहते क्या हैं? तो इसको आपको समझने के लिए थोड़ी एक बात समझना पड़ेगा जो काफ़ी महत्वपूर्ण है कि देखा जाए तो उत्तरी और उत्तर पश्चिमी भारत में दशा के दौरान सबसे चलने वाली तेज गर्म जो है तेज गर्म शुष्क हवाएँ होती है, जिसको हम लू का नाम देते हैं। कहते हैं ना उत्तरी भारत में लोगों की लू लग गई है, बहुत तेज गर्म हवाएँ चलती है, लोगों को जाना मुश्किल हो जाता है। और ग्रीष्म काल की जो है अवकाश भी स्कूलों में छुट्टी दे दी जाती है, क्योंकि गर्म गर्म हवाएँ जो है चलती है और कितने लोग जो होते हैं इसी हवा की चपेट में आ जाते हैं, जिनके शरीर से जो है सारे पानी चूस लेते हैं या डिहाइड्रेशन के शिकार हो जाते हैं, जिनके कारण उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये बड़े जो है गर्म लू के कारण होता है। और ये शीत ऋतु में जो है ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदान भाग में ये बहुत ही चलने वाली हवाएँ होती है जो जनरली देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो बी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन के साथ आप जा सकती हो, तो जो काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ रखता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन किस महत्वपूर्णता को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। देखिए क्वेश्चन वही बात आ जाती है कि मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक क्या है। देखिए मंदीग्रस्त जो अर्थव्यवस्था बनती है तो उसमें कौन सी बात जो है मेन रखी जाती है, आखिर मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था के कौन सूचक होता है। तो क्वेश्चन तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, समझने वाली बात है कि what is the indicator of the depressed economics. You know that question है, what is an indicator of depressed economics. Option पे अगर आप नज़र डालोगे तो बेरोजगारी, बी गरीबी, सी दोनों, ए और बी दोनों बात सही है, या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखा जाए तो आपको एक फैक्ट दिमाग में रखना चाहिए, The increasing unemployment as the indicator of depression economies, if people cannot be used as a resources, they naturally appear to the ability of economics. अगर देखा जाए तो किसी भी देश के लिए सबसे बड़ा मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक जो होता है उस देश की बेरोजगारी है।
और आपको शायद पता भी होगी भारत से बेरोजगारी कभी नहीं जाएगी, चाहे जो सरकार जितना भी पीठ थपथपा ले, भारत से बेरोजगारी नहीं जाएगी। और इसका कारण कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम है। मान लीजिए सभी बच्चे पास हो जाते हैं तो सब तो बेरोजगार ही हो जाएँगे, लेकिन अगर शक्ति होती, इंपॉर्टेंस होती, तो बच्चे भी मेहनत करते और मेहनत के जो है फल के बारे में समझते और वो कोई ना कोई काम धंधा अपना जीवन के चलाने के लिए ज़रूर अपनाते, क्योंकि उन्होंने मेहनत किया है, समझ दिया है। लेकिन आजकल क्या होता है, आज कहीं भी चले जाइए, घुसखोरी, पैसाखोरी। आज तो ये माता पिता का विचारधारा हो गया है कि बच्चों को पढ़ाने से अच्छा है कि हम उनके लिए पैसे इकट्ठे कर लें, हम तो ऐसे भी सर्टिफिकेट खरीद लेंगे। और ये होता है, आज कहीं भी किसी भी बोर्ड में चले जाइए, वहाँ गोरख धंधा ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। पैसा फेंकिए, तमाशा देखिए। तो ये एजुकेशन सिस्टम मजबूत कहाँ हुआ, तो बेरोजगारी तो बढ़ेगी। आज देखा जाए तो पढ़ा लिखा लोग जो हैं रोडों पर रेहड़ियाँ लगा रहे हैं, और जो अनपढ़ लोग सब हैं वो बड़े बड़े अफसर बन के बैठे पड़े हैं, सारे के सारे पैसे के बदौलत। कभी आपने सुना है या कभी देखा है कि अमीर बाप का बच्चा होगा वो कहीं रेहड़ी लगा रहा हो? कहीं देखा ही नहीं होगा। ये बहुत विचित्र बात है, क्योंकि उनके आखिर उनके बच्चे में होता ऐसा क्या स्पेशल है कि वो हमेशा बड़े ही लोग बन जाते हैं। क्या स्पेशल होता है, मैंने तो आज तक देखा नहीं। कुछ स्पेशल तो मुझे नज़र कभी आया ही नहीं। वो तो हमसे भी अनपढ़ होती हैं, क्योंकि कारण ये है ना कि पैसा है। आजकल देखिए मैक्सिमम बंदे जॉब पर वही लगे रहते हैं, गवर्नमेंट जॉब पे, जिनके माता पिता भाई बहन कोई ना कोई जॉब पे रहता है। वो अपने उनके बारे में पता होता है जॉब के बारे में, वो कैसे न कैसे अपने डाल ही लेते हैं। और रिश्वतखोरी तो आज भारत से कभी जाएगी नहीं, ये मैं क्लियर बोल सकता हूँ। हर क्षेत्र में आप रिसर्च करके देख लीजिए, हर जगह आपको रिश्वतखोरी की ये सबसे बड़ी जो है विडम्बना मिलेगी। कहते हैं ना सरकार सब कि वीडियो बनाइए, अरे खाक का वीडियो बनाया जाए, पहले तो अपने क्षेत्र को संभालिए, कभी बाहर निकल के देखिए कितनी चल रही है गोरख धंधा। कहते हैं आपने पानी फ्री किया, लेकिन पानी के नाम पर लोग एक दूसरे को लूट रहे हैं, एक दूसरे को बेवकूफ़ बना रहे हैं। आप तो सिर्फ रूल रेगुलेशन बना देते हो फटक से, हम ये करेंगे। आप बेवकूफ़ तो लोग होते हैं जिनके बकवास बातों पे आ जाते हैं कि भाई नहीं सरकार तो पानी दे रही है फ्री, ये दे रही है, अरे कुछ नहीं कर रही है, सिर्फ आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं लोग। तभी तो कहते, तभी तो बेरोजगारी बढ़ती चली जा रही है कि इनकी गोरख धंधा खत्म ही नहीं हो रहा है लोग बरगलाने की, और लोग जो है समझदारी लगा नहीं रहे हैं। रीजंस क्या है, पढ़े लिखे नहीं, ढंग के नहीं है। अगर पढ़े लिखे होते तो इतने सारे किताबों में यही बात लिखी गई है। देखा जाए तो अगस्त काम्टे हो, इतने बड़े सोशोलॉजिस्ट हो, ये सारे के सारे इसी राजनीति से दुखी थे।
क्योंकि वो राजनीति को बदलना चाहते थे लेकिन नहीं कर पाए, क्योंकि कहते हैं ना एक आदमी क्या कर सकता है। कहते हैं अगर गांधी जी भी अकेले निकलते तो शायद वो भी वो कार्य नहीं कर पाते, क्योंकि गांधी जी का विचारधारा सही था, उचित था, इसलिए सभी लोग उनके साथ थे। लेकिन आज सिर्फ दिखावने, दिखावा करने के लिए जो है लोगों को इकट्ठा की जाती है, उनको लालच दी जाती है कि आपको पाँच पाँच सौ रुपया देंगे, चलिए रैली में चलिए, मारपीट कीजिए। तो ये सब बातें गलत है, तभी तो बेरोजगारी हमारे देश में बढ़ा है। तो यहाँ पर देखा जाए तो मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक जो होती है वो बेरोजगारी होती है। आपको समझ में आ गया? मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक जो होता है बेरोजगारी, ये ऑप्शन है यहाँ पर। दोस्तों बात यहाँ पर सही होती है तभी मैं जाके जो है कुछ आपके समझाने की कोशिश करता हूँ कि आंख बंद के कभी भी इलेक्शन हो या किसी चीज़ को, किसी लोग को ना चुनिए, इससे देश की भविष्य खराब हो रहा है। आज देखिए हम इक्कीसवीं शताब्दी में आ चुके हैं और यहाँ पच्चीस चौबीस तक पहुँच चुके हैं। अब देखिए हमारा देश की अर्थव्यवस्था कैसी है, कैसे अर्थव्यवस्था है, कैसा हमारा समाज है जो नहीं होना चाहिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है, किस योजना ने 18 से 23 वर्ष की आयु वर्ग के उच्च शिक्षा में नामांकन को 15% तक बढ़ाने का प्रयास किया है? देखिए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है। आपको उस योजना के नाम बताना है जो 18 से 23 वर्ष के आयु के वर्ग के उच्च शिक्षा में नामांकन को 15% तक जो, जो है बढ़ाने का प्रयास किया है। तो क्वेश्चन है यार, which plan in order of the increasing of environment is a high education of 18 to 23 years age group to 50%. You know that questions here, which plan is in order to be increase the environment in a high education of 18 to 23 years age group to the 15%. तो क्वेश्चन देखा जाए तो महत्वपूर्ण है। ऑप्शन भी देखिए, ग्यारहवां था वो योजना, या नौवां था, या सी कहता है बारहवां था, या डी कहता है दसवां था। जिसने 18 से 23 वर्ष के आयु वर्ग के उच्च शिक्षा में नामांकन की जो है 15% तक बढ़ा दी। तो बात तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण बताई गई है, लेकिन समझना भी क्वेश्चन जरूरी है और क्वेश्चन समझ से ही आप जो है इसकी वास्तविकता को समझ सकेंगे। तो देखा जाए तो ग्यारहवीं योजना में 18 से 23 वर्ष आयु वर्ग के उच्च शिक्षा को नामांकन को 2011-2012 तक 15% की गई थी और बारहवीं योजना के अंतर्गत 21% तक बढ़ाने का जो है प्रयास किया गया था।
तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि 2011 से 12 में जो है 18 से 23 वर्ष की आयु के जो है वर्ग के बच्चे थे, उनमें जो है 15 प्रतिशत शिक्षा को बढ़ाने की योजना रखी गई थी 2011 से 12 और बारहवीं पंचवर्षीय योजना में 21 प्रतिशत तक कर दी गई थी। तो इसका मतलब यहाँ पर जो है ऑप्शन ए सही जाएगा, ग्यारह। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में इस प्रकार के प्रावधान को जो है लागू की गई थी। तो आप ए ऑप्शन के साथ जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि इस पुस्तक में मैंटोस्क्यू ने सरकार के भीतर विधायक, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति के विभाजन का प्रस्ताव रखा, उस पुस्तक का क्या नाम है? क्वेश्चन समझ में आया कि देखिए एक पुस्तक है जिसमें विधायपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की बीच शक्ति का विभाजन का प्रस्ताव रखा गया था, ठीक है, प्रस्ताव रखा गया था। उस पुस्तक का आपको नाम बताना है कि वो पुस्तक कौन थी जिसमें जो है इन शक्तियों को विभाजन करने का प्रावधान सुनिश्चित किया गया था। The question है in the book Montesquieu is a purpose or division of power within the government between the legislative, executive and the judicially identify the book. You know that the identify the book question is very interesting, but you know that is the most important fact here. In the treatise as Montesquieu related to the constitutional system, a government with the separation of power and preservation of legislatives and civil liberties and the end of slavery. Mean here, इस ग्रंथ में मैंटेस्क्यू ने शक्ति का पृथक्करण, वैधता और नागरिक स्वतंत्रता के संरक्षण के गुलामी के अंत के साथ सरकार के संवैधानिक प्रणाली का वकालत भी की। देखा जाए तो वो किताब का नाम जो था कानूनों का आत्मा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था, यानी ऑप्शन यहाँ पर बी सही है, कानून का आत्मा, जिसमें विधायपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्ति का विभाजन का प्रस्ताव रखा गया था। तो बी ऑप्शन आपका सही है। देखा जाए दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन हमने किया है काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और ये एग्जाम में आने के चांसेस हमेशा रहेंगे। तो इसको अच्छे से कीजिए, समझिए, विचार कीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। जब तक शेयर नहीं कीजिएगा तब तक दूसरे बच्चों तक पहुँचेगा नहीं, और नहीं पहुँचेगा तो ना तो हमारा भारत देश जो है आगे बढ़ पाएगा, ना हमें सच, सच्चाई से हमें दीदार हो पाएगा।
क्योंकि बच्चा पढ़ेगा तभी आगे बढ़ेगा और सच्चा ज्ञान ही उसको वास्तविकता से जो है अवगत करा पाएगा। और इसमें और देश के भविष्य में जो है अच्छे लाने के लिए आप एक कदम उठा सकती हो, क्योंकि कहते हैं ना बच्चे ही कल के भविष्य हैं और भविष्य अच्छा ज्ञान प्राप्त करेगा, सही ज्ञान प्राप्त करेगा तो ज़रूर हमारा जो है देश की तरक्की होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं मैंने जितने भी किताब पढ़े हैं, जितने भी देखे हैं, सब में शिक्षा को ही महत्ता दी गई है। लेकिन भारत सरकार शिक्षा को महत्ता दे के नहीं दे के जो है गलत चीज़ों का अनुसरण कर रही है, जो गलत है। और इसमें आप शेयर करके ही इन सभी बातों का जो है अनुसरण कर सकते हो, ठीक है। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर दूसरे बच्चों का केयर है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, चाहते हो कि और वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जनरल से बात दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्योंकि चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको पता है कि Tripan study centre six class से लेके एमए तक के बच्चों के लिए अग्रसर है और सारे वीडियो जो बहुत ही आसानी से यहाँ प्राप्त हो जाता है, ठीक है। तो सिक्स से एमए तक कोई आम बात नहीं है, ठीक है। तो ये सारे आपको प्लेलिस्ट पे मिल जाते हैं, तो वहाँ पर आप देख सकते हो, सोच सकते हो, विचार कर सकते हो। तो सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके मोबाइल में सेव कीजिए।